दुर्गा पूजा। हमारे देश में समय समय पर अनेक पर्व मनाए जाते हैं। इन पर्वों का हमारे जीवन में विशेष महत्व है। इनसे हमारे जीवन में उत्साह के साथ साथ आनंद भी प्राप्त होता है। इन पर्वों से परस्पर प्रेम और भाईचारे की भावना पैदा होती है और परस्पर सहानुभूति बढ़ती है। इन पर्वों और त्योहारों से हम सच्चाई, नैतिकता और आदर्श की शिक्षा ग्रहण करते हैं। ये पर्व हमारे अतीत के गौरव और उसके महत्व का संदेश देते हैं। ऐसे त्योहारों में दुर्गा पूजा भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण पर्व है। दुर्गा पूजा भारत का एक धार्मिक त्योहार है। यह त्योहार वैसे तो भारत के सभी प्रांतों में मनाया जाता है, लेकिन मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। यह हिंदू कैलेंडर के अनुसार चैत्रा, अप्रैल, मई और अश्विन, सितंबर, अक्टूबर के महीने में आता है। नवरात्रि या दुर्गा पूजा का उत्सव बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत के रूप में मनाया जाता है। भक्तों द्वारा यह विश्वास किया जाता है कि इस दिन देवी दुर्गा ने राक्षस महिषासुर पर विजय प्राप्त की थी। उन्हें ब्रह्मा, भगवान विष्णु और शिव के द्वारा इस राक्षस को मारकर और दुनिया को इससे आजाद कराने के लिए बुलाया गया था। युद्ध के बाद उन्होंने उस राक्षस को दसवें दिन मार गिराया था। वह दिन दशहरा कहलाता है। दुर्गा पूजा में विदेशी पर्यटक भी सम्मिलित होते हैं। इस त्योहार पर देवी दुर्गा की पूरे नौ दिनों तक पूजा की जाती है। यद्यपि पूजा के दिन स्थानों के अनुसार अलग अलग होते हैं। इस दिन लोग देवी दुर्गा की मूर्ति को सजाकर प्रसाद, जल, कुमकुम, नारियल, सिंदूर आदि को सभी अपनी क्षमता के अनुसार अर्पित करके पूजा करते हैं। सभी जगह वातावरण बहुत ही स्वच्छ और शुद्ध हो जाता है। ऐसा लगता है कि वास्तव में देवी दुर्गा आशीर्वाद देने के लिए सभी के घरों में जाती है या विश्वास किया जाता है कि माता की पूजा करने से आनंद, समृद्धि, अंधकार का नाश और बुरी शक्तियां हटती हैं। पूजा के बाद लोग पवित्र जल में देवी की मूर्ति के विसर्जन के समारोह का आयोजन करते हैं। भक्त अपने घर उदास चेहरों के साथ लौटते हैं और माता से फिर से अगले साल बहुत से आशीर्वादों के साथ आने की प्रार्थना करते हैं।